हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel Technoboy Aman और मेरा नाम है अमनदीप। सो दोस्तों, एक छोटा सा अपडेट देता हूँ आपको। आप काफ़ी सारे लोगों को शायद ना पता हो, मैं माई बाइक राइड कर रहा था और मैंने नोटिस किया, ठीक है, जब मैंने भी राइड किया बहुत ज़्यादा हैवी सा चल रहा है और जो मैंने मेरे साथ साइकिलिस्ट था उसको भी मैंने दिया और जब उसने भी चलाया वो भी थोड़ा पीछे पीछे रहने लग पड़ा, उसको भी थोड़ी थकावट ज़्यादा हो रही थी। तो पहले तो मेरे को लगा स्टेमिना उसका भी कम है या मेरा भी कम हो गया इसीलिए हो रहा है, थकावट हो रही है। बट नहीं, जब दूसरे साइकिल पे होते थे तब थकावट कम होती थी, इस पे होते थकावट ज़्यादा होती थी। फिर मैंने घर आके मैंने चेक किया, इसकी सर्विस कराए को भी मेरे को एक साल से ऊपर हो चुका है। फिर मैंने घर आके क्या किया, मैंने ब्रेक्स चेक की, ब्रेक साथ में तो नहीं टच हो रही, ब्रेक्स बिल्कुल नहीं टच हो रही थी। फिर मैंने क्या किया, ब्रेक चेक करने के बाद, ब्रेक पैड चेक करने के बाद साथ में नहीं लग रहे थे, बिल्कुल ओके थे। फिर मैंने दूसरी चीज़ चेक की, वो मैं आपको बताता हूँ। मैंने ऐसे साइकिल उठाया, ऐसे व्हील को घुमाया, आगे वाला व्हील बिल्कुल ऐसे परफेक्ट चला। बट जब मैंने, ठीक है, पीछे से साइकिल ऐसे उठा के जब व्हील घुमाया, अभी ये घूम रहा है। जब मैंने घुमाया था, जैसे घुमाया वैसे ही वो रुक गया। यानी पिछला जो व्हील है, जो उसके बेरिंग है, वो बहुत ही ज़्यादा टाइट थे। तो फिर मेरे को पता लगा ये ये कारण था जिसकी वजह से हमको थकावट हो रही थी। मैंने व्हील को ऐसे थोड़ा सा घुमा के देखा, बहुत ही ज़्यादा टाइट था। फिर मैंने क्या किया, मैंने व्हील को खोला, मेरे पास टूल्स हैं थोड़े बहुत। मैंने जो इसकी कोन होती है, ठीक है, बेसिकली होता क्या है, ये एक एक्सेल है, ठीक है, और ये हब होती है। जो आपकी हब होती है, ठीक है, हब के बीच में ऐसे ना साइड पे, दोनों साइड पे कप होता है, कप। ये आपका कप है एक साइड का और ये एक्सल जा रहा है, और फिर एक्सल के ऊपर चूड़ी से कसती है कोन और ऐसे वो साथ में लगती है, और दोनों को टच होने से रोकने के लिए ताकि फ्री मूवमेंट हो, इन दोनों के बीच में जो बेरिंग्स होती है, गोल गोल सी बॉल्स होती हैं, स्टील बॉल्स बोलते हैं, वो लगी होती हैं। जो पीछे होती हैं उनका नंबर अलग होता है, जो आगे होती है उनका नंबर अलग होता है। और नॉर्मल साइकिल्स में पीछे वाली ज़्यादा मोटी होती हैं, आगे वाली थोड़ी पतली होती हैं। और जो बढ़िया साइकिल होती हैं, ठीक है, उनमें आगे और पीछे वाली दोनों बड़ी साइज़ की होती हैं। तो हुआ क्या होगा, जो कोन थी वो कप के साथ बहुत ज़्यादा टाइट थी, तो उसकी वजह से जो बेरिंग्स है उनको फ्री मूवमेंट नहीं मिल रही थी। मैंने चेक किया, कोई बेरिंग टूटा भी नहीं था, ठीक है, बॉल बेरिंग कोई नहीं टूटा, बट ज़्यादा टाइट था। फिर मैंने क्या किया, जो कोन होती है, ठीक है, कप के साथ ऐसे लगी होती है, उसके बीच में ऐसे स्पेसर होता है और उसके साथ में एक लॉक नट होता है। मैंने लॉक नट को लूज़ किया, लूज़ करने के बाद इसको थोड़ा सा लूज़ करके फिर से दोबारा टाइट कर दिया। ये चीज़ आप अगर घर पे करोगे, अगर आपके पास टूल्स भी हैं, तो ये चीज़ थोड़ा सा करना मुश्किल है जो नया बंदा है, जो पहली बार करेगा। तो इसलिए मैं इसमें इस वीडियो में वो करके नहीं दिखा रहा, जनरली आपको अपडेट दे रहा हूँ। अगर आपका व्हील ऐसे फ्रीली नहीं घूम रहा, जो बॉल बेरिंग है वो बहुत ज़्यादा टाइट है, आप मैकेनिक के पास लेके जाओ, उनको कहो इसको एडजस्ट कर दो, या अगर बहुत टाइम हो चुका है आपके साइकिल को सर्विस किए हुए, ग्रीसिंग किए हुए, तो ग्रीसिंग दोबारा से करवाओ। और ग्रीसिंग करवाने के बाद कई बार क्या होता है, एक हफ्ता चलाते हो, दो हफ्ता चलाते हो, या तो जो आपकी हब होती है उसमें प्ले आ जाती है, वो ज़्यादा लूज हो जाती है, या वो ज़्यादा टाइट होने के चांसेस होते हैं। इसको मैंने ग्रीस तो किया था बट बाद में चेक करना भूल गया और धीरे धीरे करके काफ़ी ज़्यादा ये टाइट हो गया। सो दोस्तों अगर आपके सो दोस्तों अगर आपके साथ ऐसा कुछ हो रहा है, साइकिल कुछ ज़्यादा हैवी चल रहा है, बहुत सारे कारण होते हैं, बट ये एक कारण है जो काफ़ी सारे लोगों को नहीं पता होता, तो मैंने सोचा आपके साथ मैं ये शेयर करूं। अब जो हब है सेट हो चुकी है, अब इसको राइड किया तो बहुत ही फ्रीली ये चल रहा था, बहुत ही अच्छा ये भाग रहा था। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी, आपको मेरा ये अपडेट कैसा लगा मेरे को ज़रूर बताना, और मिलेंगे ऐसी ही और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक के लिए हैप्पी cycling, बाय बाय।